प्रेजी लेड़ी सेरी घटाएं बिस्मिल्य हर्माने रहीम असलामुलैकूम कैसी है मेरी बाइटी की फैमली अमीद करते हैं कि सारे लोग बहुत खुश होंगे अबाद होंगे और सबके रोजे बहुत आसानी के साथ गुशर रहे होंगे और आज आप सबकी रिक्वेस्ट पे हम लेकर आए हैं अपना सही का ब्लॉग और हम सहरी की प्रिपरेशन कैसे करते हैं वो सारी चीज़े आपके साथ आज शेयर करेंगे तो सुबा का वक्त है और साड़े तीन बज रहे हैं जिया भी सो रहे हैं और हम उट गए बस उटकर सीधे मूँ धुल करके आगे हैं किचन में अपने बावर्ची खाने में और सहरी का ऐतमाम तो किचन में आए बगर हो ही नहीं सकता है तो जिया आज से नहीं जब से उन्होंने रमजान शरीफ के रोजे रखने शुरू किये तब से जिया की आदत है कि वो साथ में आलू की सबजी यानी आलू की भुचिया और आमलेट और साथ में टमाटर धनिया की चटनी या तो फिर आम पुदेनी की चटनी हो तब वो सहरी करते हैं लेकिन आज देखिए इतिफाक से आज ही हमको आपके साथ सहरी वाला जो रूटीन था वो शेयर करना था और आज इतिफाक देखिए कि घर में आलू भी नहीं है और घर में धनिया भी नहीं है पुदीना भी नहीं है। आम भी नहीं है थ्यां यानि की मेरा पूरा जो है जो जो जिया का सहरी में खाने का जो एक शोक है और जो उन्हें पसंद है वो सारी चिज़़े तो हैंजी preciso बहुत तेश थी और कल कोई सबजी याले भाईया भी नहीं नज़र आए तो हमने जिया से कहा कि आप जो है जल्डी से जाकर के ले आओ तो कहने लगें अमा आप जो है रोजा लग भी रहा था और इतनी हिम्मत नहीं हो रही कि रोजा खोल कर हम जाएं इतनी दूर सबजी लेने के लिए और हमारे बड़े वाले जो साहब जादे हैं वो घर में थोड़ा सा कम रहते हैं वो लखनो गए वे थे और इस वज़ा से जो है मेरा ये सारा काम रह गया तो क्या कर सकते हैं तो जो चीज़ें हैं उन चीज़ों के साथ जो सहरी प्रिपरेशन हम करेंगे वो आपके साथ जो है हम शेयर करने जा रहे हैं तो यहां जो है दो अंडे हमने फिर इस से लिए हैं वो आपने देखे हैं बताने की जरूरत नहीं है लेकिं फिर भी बता दे रहे हैं कभी कभी ऐसा होता है कि आप वीडियो स्कीप करकर के देख रहे होते हैं देख रहे होते हैं ना कमेंट शिक्टिन ने बताईएगा तो यहाँ पर जो अंडे ले लिये हैं क्योंकि जिया को कुछ तो जो है मतलब हेल्थी देना ही देना है क्योंकि पुरे दिन का रोजा होता है तो जाहिर सी बात है आपको कुछ अच्छी गजा लेनी चाहिए कुछ प्रोटीन होना चाहिए प्रोटीन लेना बहुत जरूरी होता है इससे हमारी जो मतलब जिसम में थोड़ी सी ताकत जो है नर्जी बनी रहती है जब आप अच्छी मतलब अच्छा प्रोटीन ले लेते हैं सहरी के टाइम तो फिर आपको जो है दिन भर भूख का एहसास नहीं होता है तो लसी हम कैसे बनाते हैं वो भी हम आपके साथ शेयर कर दे रहे हैं ग्राइंडर में डाल दिया बीजों के साथ तो ये गलती आपको नहीं करनी है नहीं करेंगे ना करिए कभी मतलब वनना लसी जो है लसी का मज़़ा फिर बेकार हो जाएगा तो पांच बदाम लिया है और पांच ही खजूर लिया और इसके अंदर दो चोटी इलाइची डालेंगे जानते हैं लसी में जब आप दो सबस इलाइची डाल देना तो आपको प्यास की शिदद सरा भी नहीं महसूस होती है वह सच में बहुत ही बहतरी नुस्खा है यह तो यहाँ पर हमने दही डाल दिया है दही तक्रीबन हमने आधा गिलास लिया है और आधा ही गिलास इसके अंदर हम पानी एड़ करेंगे यहाँ पर हम दूद नहीं एड़ कर रहे हैं क्योंकि जो है जिया को फिर बहुत ज़ादा रिच हो जाता है तो जिया को इतना ज़ादा तो मतलब इतना रिच वाला जो है रिच वाली रसी नहीं पसंद है और अगर आप चाय भी बनाएं ना तो हम सिर्फ दूद की चाय पीते हैं लेकिन जिया जो है अगर पानी 75 परसंट है तो 25 परसंट चाय के अंदर दूद होना चाहिए तब उन्हें चाय अच्छी लगती है और हमें तो बस खालिच दूद की चाय अच्छी लगती है तो ऐस है तो अब इसके अंदर हम चिल्ड वाटर एड़ करेंगे आप बरफ भी डाल सकते हैं लेकिन हमने बरफ नहीं डालनी है नहीं डालनी है जिया का गला खराब हो जाएगा अगर आप आइस क्यूब्स डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं बिंदास होकर के तो यहां पर आप डाल दिया है और इसके बाद इसके अंदर रुफजा डाल सकते हैं इसके अंदर आप छोपी चीजे लसी में डालना चाहते हैं वो डालें और हमने इसके अंदर कभी हम कभी इसमें एक चमशा कर डाल देते हैं कभी हम इसके अंदर दो चमशा कर डाल देते हैं वैज जिया क कर लेंगे तो सारी प्रिपरेशन करके तभी हम चूला जलाएंगे ठीक है अब जिया उटते हैं जब सो करके बरश करने के बाद आते हैं सारी चीज़ इसमें रेडी रहती है और ग्राइंडर जो है अपना जिया से ग्राइंड कर लेते हैं बस उनकी जबर दसी लसी त्यार हो कौन इतने जदा गार्निशिंग करता है यार है कि नहीं चलिए यार फटा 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 से बहुत ज़्यदा बाते होगी वननम सेहरी का समय निकला जा रहा है मस्जद से एनौंस्मेंट आई सारी का वक्त हो गया है सेहरी कर लीजे सेहरी करना सुनत है और हमने यहाँ पर सहरी के टाइम, कुटें भी सारे जाते मोल करतें, अभा भा भा, भा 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 तो हमने कहाँ छो अपनी आवाज वाइस ओवर कर लेते हैं, हमने आपे बासे की था आपसे बहुत मज़े मज़े की सच में, लेकिन उन कुतों की वज़े से मुझे यहां पर वाइस ओवर करना पड़ रहा है क्या कर सकते हैं तो सहरी के लिए देखिए अंडा जो है हमने फेट के रख दिया है लसी भी तियार करके रख दिया है बस उसे ग्राइन करनी है यहाँ पर जिया के लिए हम चपादिया बना देंगे कभी कभी तीन चपादिया बना देते हैं कभी कभी चार चपादिया बना देते हैं और जिया हमारे खालेते हैं है नपड़ी ऐसी बात तो पराठा नहीं बनाते हैं क्योंकि फिर बहुत ज़दा ओयली हो जाता है ना तो हम यहां पर रोटी बना करके और उसके अंदर लगा देते हैं देसी घी तो देसी घी हमारे लिए बहुत मुफीद है हमारी हड़ियों के लिए हमारी जिस्मिक लिए और देसी घी खाने से यार कोई वजन वगरा नहीं ब लगाना है तो बस तीनों चपातियों में हमें घी लगा देंगे हमने घी लगा देना है और उसके बाद जो है जिया की सारी सेहरी रडी करके रख देना है टेबल के उपर और यह देखिए रख दिया है चलिए चलते हैं रूम में और जिया को जगाते हैं जिया उट जो बे उड़ गया हैं ब्रेश करने के लिए और यहां पर हमने कहा जो काम जिया रोज करते हैं चुरो हम कर देते हैं फटा फट से जिया लसी बनाते थे रोज तो हमने का चुरो आज हम बना देते हैं तो जिया की लसी भी लगे हाथ जो है हमने रेडी कर दिया है तो ऐसा है तो जिय जिया ने सहरी कर लिया था फिर उसके बाद जो है नमाज चलेगे फिर अमने कुछ भी निशूट किया अज है नमाज ने क्या किया जिया बताओ सबको फस्त आया स्कूल में नमाज टॉप किया है लाइन पुरुआ के अंदर की स्कूल है बहुत पहमस उसमें टॉप किया नमाज बताओ कों से मिठाओ क्लाएंगे आप उमको नमाज अमको कौन से मिठाओ क्लाएंगे अरे बता दो बताओ मेरी फैमली जारी बुद की बजार नहीं मरी पका लेगी देखो मासी अच्छे देखाई है ना मासी था बड़ी स्मार्ट है लेके आया है गोश्ट हम लब से खाते हैं हम बहुत खाते हैं तब ही तब भैस खाका के भैस हो रही है भैस भैस होने का रात है भैस होश का अच्छा इसको मत ले जाना यह लोग बुद की बजार जा रहे हैं अरसलान वहां से क्लिप्स निकाल ना बुद की बजार की अच्छी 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 कि रहे हैं कि रहे हैं वीडियो सारी शूट करने ही देनी है सारा प्रोडेक्ट आके रखा है ना में वीडियो शूट करके डानला हराल में कल देना था वीडियो मुबारक बात देदो हम फास चाहे है मुबारक बारक को मुबारक को nhất तुम क्या आये हो तुमारे टीशिट पे लिखा अब को तुम कम नौट कम युगो यू गो आयेे मको फोन करो पता करो कि तुम क्या है मैं में बोड़ा आके ले जाई है तो कह दीजे मैं बता दीजे राज मेरा दिल धख धख कर रहा है बहुत तेजी से है की नहीं है अच्छा अच्छा वह ड्रेसिंग टेबिल का ना वह खुल गया है डोर बन कर दो और वह हैंगर जो नीचे गिरा है तुम काम सही निगत दी त हाहांगर और वह वह फिनाएल रख दिया सिंहर दButan के ओपर मेकप करने से पहले क्या इसक्किन कुशी से किलियर करती है बता ओ, जेफ़ा कैसी है यह काम वाली ऑफार गाजा कर रहा, काम वाली और देखो, हम मालिक लोग इतने सखावत लिड़ के हैं करrit हैं कि नहीं जमीन वहीं पढ़कते हैं कर दों other अ वहीं हैं किपास गुथे ज MR तवी परेदी जाती तिम आशिको पताती तेन के लिए और बुर्पा किक पहने के लिए तो ऐसा है इसलिए मर्यम को चड़ा रहा है तो गाइज इस ब्लॉग को हमने जो है सहरी के टाइम से शुरू किया था आप सब की रिक्वेस्ट थी कि कशिश आप जो है अपनी सहरी रूटीन शेयर करें तो आज जो है मेरी पूरी कोशिश थी कि हमारे सेरी में क्या खाया जात है तो थोड़ा बहुत इस चीज का एहसास भी होना बहुत जुरूरी था इने पसंधे चट्नी आ मतल इनका नया ही अंदाज एखाने का तो यह चट्नी काते हैं यह नहीं हमस् Aim वर्वक डिया अ Whyjà ऐख अफ़ार नो पीछारिए मेरा इसभ्रोगर पुशळ जैर टॉयूदों में फो इस घार घृंदे का खूद beslut रिक्सक्राइब 49 करना है डेर सारे वीडियो शूट क्योंकि मेरे कुछ प्रोडेक्ट आए हुए हैं और उन्हें शूट करके आज ही उनके जो है वीडियो जो है आरे खामोश रहो तो आज वह इसलिए रोजा नी है क्योंकि वुद्की मार्किट जा रही है ना तो बुद्की महां सटी वजार कर दो मामाश को जा रहा हुए है अ तो जो मर्निय уже में चोर दिया वही जिया गुसा हो रहे हैं तो चलिया पेर सेरी इसलिए मेरे आंसे प्र चीजन नहीं बनती हैं बच्चे कुछ और कुछ बी नहीं खाते हैं वही चीज़ बने व्हां जूर्के सादे कर एски घृ ऐ चलिए फिर इस व्लोग को खतम करते हैं लेते हैं अजाज़त दूआ में याद रखिए अपना बहुत सारा ख्यार लगेगा अल्ला हाफिस पाय बाय टेक के लग यूर चलिए चलिए चलिए